नमस्कार आप सभी को अपने YouTube channel the Guru Bharat sir पर। और आज हम लोग पर्यावरण अध्ययन की शिक्षण विधियाँ जो 2011 से लेकर 2020 मतलब कि लास्ट जो भी एग्ज़ाम 2018 में रिट हुआ था, उस उस एग्ज़ाम तक पूछे गए सारे क्वेश्चंस का एक कलेक्शन लेकर मैं आपके सामने आया हूँ। और मुझे पूरा यकीन है कि देखो, ऐसे क्वेश्चन अगर आप सॉल्व करते हो तो दरअसल दो चीज़ें क्रिएट होती है। एक तो एक तो आपको ये चीज़ समझ में आती है कि दरअसल किसी भी टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और एक सेकेंडरी थिंग ये कि आप अपनी जो प्रिपरेशन है उसको पता कर पाते हो कि आपकी कोई भी टॉपिक पढ़ने के बाद आप कितने क्वेश्चन सही कर पाते हो। ये एक सामान्य समझ क्रिएट होती है। तो पुराने क्वेश्चन इसलिए भी देखने चाहिए आपको कि ऐसा नहीं कि ये रिपीट होंगे ही होंगे, लेकिन आपकी एक टॉपिक के बारे में समझ क्रिएट करने के लिए और साथ ही साथ कि उस टॉपिक से हमने कितना कुछ अचीव किया है और हम जब वही ऑब्जेक्टिव के रूप में उस क्वेश्चन को ले रहे हैं तो हमें कितना कुछ आउटपुट निकल रहा है। तो ये जो दोनों चीज़ें हैं, तो इसके लिए ये जो अपने प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चन सीरीज मैंने स्टार्ट की है या आज वापस कुछ विषय क्वेश्चन अपन लेकर आया हूँ, उसका मुख्य उद्देश्य यही है। अब देखो, पहले ही पहला क्वेश्चन है अपना शिक्षण विद्या के तहत कि विज्ञान प्राकृतिक विषय का व्यवस्थित ज्ञान एवं धारणाओं के मध्य संबंधों का तार्किक अध्ययन है जिनमें ये विषय व्यक्त होते हैं। उपरोक्त विज्ञान की परिभाषा किसने दी थी? मतलब रिट 2015 में पूछा गया है। W C Dampier, B S Bloom, Karl Popper, J W N Sullivan. तो ध्यान रखना सुलिवन। तो इसकी जो सही आंसर होगा वो होगा ये आंसर, ठीक है ना, डब्ल्यू सी डैम्पियर। तो इसका सटीक आंसर डब्ल्यू सी डैम्पियर। अब हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सेकंड की तरफ बढ़ते हैं कि सेकंड क्वेश्चन है आई ई ई पी का पूर्ण रूप है, रिट 2017 में पूछा गया था। International environmental education project, international environmental education programme, Indian environmental education project, Indian environmental education programme. तो ध्यान रखना इसका सही आंसर होगा B, international environmental education programme. तो ध्यान रखना इसका सही आंसर कौन सा होगा भाई, बी। और इसके बारे में और ज़्यादा जैसे चर्चा करने के लिए या जैसे इसका पूरा कि इसका पूरा नाम क्या है कि इंटरनेशनल एनवायरनमेंट एजुकेशन प्रोग्राम, अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम है और इसका शुभारंभ 1975 में हुआ था। कभी पूछ ले आई आई ई पी का शुभारंभ कब हुआ था, 1975 में। इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है और उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम मतलब जो स्वीडन में है, मानव पर्यावरण पर आयोजित यूएन कॉन्फ्रेंस मतलब संयुक्त राष्ट्र की जो कॉन्फ्रेंस की अभिशंसाओं के आधार पर यूनेस्को और यूएनईपी ने मिलकर इसे तैयार किया है। तो ध्यान रखना इस आई आई ई पी का पूर्ण रूप ये है। अब हम क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पर्यावरण अध्ययन की विषय वस्तु में सम्मिलित नहीं किया जाता है? वन संरक्षण, जल संरक्षण, वन संरक्षण, राजनीतिक संरक्षण, जल संरक्षण और मृदा संरक्षण। तो इसका एक सटीक सा सही आंसर होगा अपना, ध्यान रखना। जो सही आंसर होगा वो कौन सा होगा? राजनीतिक। तो पर्यावरण में कोई राजनीति का हमारे लेना देना नहीं है, ध्यान रखना आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर चार कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अच्छे शिक्षण की नहीं है? अ, अच्छा शिक्षण क्रिया आधारित होता है, बी, अच्छा शिक्षण लोकतांत्रिक होता है, सी, अच्छा शिक्षण मूल्य आधारित नहीं होता है, और डी, देखो अच्छा शिक्षण सुव्यवस्थित निश्चित उद्देश्य युक्त होता है। रेट 2017 में आया था कि विशेषता नहीं है, तो ये तो एकदम बिल्कुल ही सटीक सा एक पढ़ते ही कि भाई मूल्य आधारित नहीं होता है, जबकि मूल्य आधारित होना चाहिए, कोई भी चीज़ मूल्य आधारित होनी चाहिए। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर फोर्थ के बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, निम्नलिखित में से कौन सा नियम अधिगम के प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? रिट 2017। पुनर्बलन का नियम, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम। तो ध्यान रखना इसका सटीक सा आंसर है पुनर्बलन का नियम प्रयास और त्रुटि से संबंधित नहीं है, ध्यान रखना मतलब, ठीक है ना। जो मुख्य नियम है वो है तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव या परिणाम का नियम, मतलब ये ध्यान रखना। जो अपना त्रुटि और प्रयास ई एल थॉर्नडाइक ने उन अठारह सौ अंठानवे में दिया था, ई एल थॉर्नडाइक ने, ध्यान रखना अठारह सौ अंठानवे में दिया था, बुकी बिल्ली पर प्रयोग करके दिया था, ध्यान रखना, ठीक है ना। अब देखो, अब हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कि छोटी कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन, छोटी कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन विषय में रुचि उत्पन्न करने के लिए पढ़ाने का तरीका होना चाहिए। रिट 2015 में आगमन विधि, मनोरंजक एवं खेल संबंधी, रटने का, निगमन का। तो ध्यान रखना, छोटी कक्षाओं में जब भी ये चीज़ पूछी जाती है तो इसका हमारा मनोरंजन और खेल संबंधी विद्या होनी चाहिए, जैसे किंडरगार्टन जो फ्रोवेल ने निकाली थी, मॉन्टेसरी विधि है, अपने डॉल्टन विधि है, हेनरी कॉल्डवेल कुक विधि है। तो ये जो ऐसी चीज़ें हैं वो छोटी कक्षाओं में उपयोगी होती है, न कि ये दूसरी आगमन वागमन या और अन्य कुछ भी। तो अब हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सेवन की ओर बढ़ते हैं। विशिष्ट से सामान्य सिद्धांत निम्न में से किसमें प्रयोग होता है, मतलब कौन सी विधि में होता है? ये रिट 2015 में आया था, ध्यान रखना। रिट 2015 में ये सवाल पूछा गया था कि विश्लेषण विधि, स्वतः शोधन विधि या स्वतः शोध विधि, संश्लेषण विधि और आगमन विधि। तो ध्यान रखना इसका सही आंसर होगा आगमन विधि। विशिष्ट से सामान्य की ओर किधर जाते हैं भाई? आगमन में, और सामान्य से विशिष्ट की ओर निगमन में, सामान्य से विशिष्ट की ओर निगमन में।
निगमन में, ठीक है ना। तो ये चीज़ें ध्यान रखना आप लोग। विशिष्ट मतलब क्या कहते हैं सामान्य है तो मतलब ध्यान रखना आगमन विधि, इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर एट कि पर्यावरण अध्ययन के अधिगम का सिद्धांत कौन सा है? मतलब आवश्यकता का सिद्धांत, उपयोगिता का सिद्धांत, जीवन से संबंधित होने का सिद्धांत या ये सभी। तो ध्यान रखना इसका एकदम सटीक सा आंसर है 2015 में पूछा गया सवाल है, ये सभी आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, परियोजना विधि, विधि में कितने मुख्य सोपान प्रयुक्त होते हैं? तो ध्यान रखना इसका जो आंसर होगा ना थोड़ा सा आ, मतलब कंफ्यूजन वाला है। रिट 2015 में पूछा गया है चार, तीन, आठ और छः। तो ध्यान रखना इसमें कुल तो होते हैं छः और जो मुख्य होते हैं वो होते हैं चार, ठीक है ना। तो इसका ए और डी दोनों आंसर होगा। तो ध्यान रखना इसमें जो मुख्य होते हैं वो तो होते हैं चार, और ये जैसे पूछा नहीं है मतलब जैसे इस वे, इस वे में है कि भाई प्रयुक्त सोपान होते हैं मुख्य, तो मुख्य का जब भी आंसर आए तब ए, ठीक है ना। और जब भी अगर पूछ ले कि सोपान होते हैं सामान्य रूप से तब ध्यान रखना मतलब अपना आंसर क्या आएगा छः। मतलब तो जो मुख्य है वो तो अपने उद्देश्य, योजना, क्रियान्वयन और मूल्यांकन है। और जो अपने ऐसे पूरे सोपान पूछे तो फिर वो ये है कि परिस्थिति का निर्माण करना, योजना का चयन करना, का योजना का कार्यक्रम बनाना, योजना का क्रियान्वयन करना, योजना के कार्य का मूल्यांकन करना और योजना का लेखा जोखा लिखना आदि कार्य जो ये चीज़ें होती हैं वो इसमें प्रयुक्त होती हैं, ध्यान रखना आप लोग, ठीक है ना। अब हम क्वेश्चन नंबर दस की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण का वांछित उद्देश्य है। रिट 2015 में पूछा गया था कि विज्ञान के तथ्यों, सिद्धांतों एवं इसके अनुप्रयोगों को जानना, प्राकृतिक जिज्ञासा, सौंदर्य प्रकटता की अनुभूति एवं विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में सृजनात्मकता का पोषण, ईमानदारी, सत्यनिष्ठा और सहयोग के मूल्यों का आत्मसात करना या उपयुक्त सभी। तो ध्यान रखना इसका सही आंसर कौन सा होगा, उपयुक्त सभी। अब हम क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की तरफ बढ़ते हैं। ये हमारी इस सीरीज का, आज की सीरीज का, ये बीस क्वेश्चन की सीरीज है। तो ये आधे पे मतलब हाफ मैराथन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साझा कीजिए। मैं आपके लिए और अच्छे से अच्छे वीडियो, अब स्कूल का समय परिवर्तन हो चुका है तो अब आपके लिए थोड़ा सा स्वास्थ्य सही होते ही आपके लिए बहुत अच्छे से वीडियो बनाकर मैं लाऊँगा। उसके लिए ये भी ज़रूरी है कि थोड़ा सा आप लोग मुझे भी अपना मोटिवेशन या सहयोग देते रहिए। अब हम नेक्स्ट वीडियो की ओर या नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सॉरी, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है हमारा कि परीक्षण की वास्तविक रचना से पूर्व उसकी प्रारंभिक जांच कर लेनी चाहिए। इस प्रारंभिक जांच को कहते हैं, आरटेट 2012 में आया था। परीक्षण की योजना बनाना, परीक्षण की तैयारी, पायलट स्टडी या अंतिम प्रारूप। तो ध्यान रखना इसको पायलट स्टडी कहते हैं। इसका सही आंसर कौन सा होगा भाई, सी, पायलट स्टडी।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भाई जो जो इसकी व्याख्या है वो भी देख लो। किसी परियोजना या परीक्षण को शुरू करने से पूर्व उसकी व्यवहारिकता एवं विविधता को जांचने हेतु छोटे स्तर पर किया गया प्रारंभिक अध्ययन या जांच को पायलट स्टडी कहा जाता है। इसकी सहायता से परियोजना में लगने वाले समय, उसकी लागत, परियोजना के दौरान आने वाली समस्या और बाधा का पूर्व अनुमान लगाया जाता है। तो ध्यान रखना, किसी भी परीक्षण की वास्तविक रचना से पूर्व जो स्टडी करते हैं या जाँच जो कर लेनी चाहिए उसे क्या कहते हैं, पायलट स्टडी। अब हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट ट्वेल्व की ओर बढ़ते हैं कि पर्यावरण शिक्षा में सामूहिक रूप से चर्चा संबंधित शिक्षण विधि कौन सी है, मतलब जिसमें कि सामूहिक चर्चा होती है। तो ध्यान इसमें ऑप्शन देखो आप, भूमिका निर्वाह, व्याख्यान, वर्णन या विचार गोष्ठी। तो सामूहिक चर्चा से संबंधित कौन सी होगी भी, विचार गोष्ठी। तो ये रिट 2017 में पूछा गया क्वेश्चन था, तो ये भी ध्यान रखना, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट तेरह कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई का प्रमुख उद्देश्य है। रिट 2017 विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक के प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन करना, विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक की रुचि का मूल्यांकन करना, विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक के ज्ञान और बोध का मूल्यांकन करना और विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक के कौशलों का मूल्यांकन करना। तो ध्यान रखना, इसका जो सटीक आंसर और जो सही आंसर है वो ये है कि सीसीई का मुख्य उद्देश्य, सीसीई यानी सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, मतलब कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन। तो ये ध्यान रखना, आरटीई एक्ट 2009 के तहत अनिवार्य मूल्यांकन प्रक्रिया है, जिसमें इसका जो मुख्य उद्देश्य होता है वो है विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक के प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन करना, ठीक है ना। अब हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट फोर्टीन की तरफ बढ़ते हैं और हमारा फोर्टीन क्वेश्चन है मतलब कि पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के दौरान विद्यार्थियों की शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए निम्नलिखित में से किस आकलन सूचक का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। पहले तो क्वेश्चन ध्यान रख लेना कि भाई नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है ना। रिट 2017 में आया था, मतलब कि अवलोकन करना, चर्चा करना, प्रयोग करना या उपचारात्मक शिक्षण करना, मतलब तो ध्यान रखना ये ये ऊपर वाले तीनों करने चाहिए और ये उपचारात्मक शिक्षण व्यवस्था नहीं करनी चाहिए, मतलब शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए ये वो उपचारात्मक शिक्षण वाला जो ऑप्शन है वो इसके अनुसार नहीं किया जाना चाहिए। अब हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारे कि अच्छे प्रश्न पत्र की क्या विशेषता है। अ वैधता, बी विश्वसनीयता, सी ए और बी दो, बी दोनों, और डी है हमारी क्या कहते हैं कि व्यापकता और विस्तृतता। तो ध्यान रखना कि अच्छे प्रश्न में सी मतलब कि वैधता भी होनी चाहिए, विश्वसनीयता भी होनी चाहिए, साथ ही साथ इसकी वस्तुनिष्ठता भी होनी चाहिए, ठीक है ना भाई। ये भी ध्यान रखना, कभी आ जाए और ऑप्शन में तो वस्तुनिष्ठता भी होनी चाहिए, व्यवहारिकता भी होनी चाहिए, व्यवहारिकता भी होनी चाहिए, इसकी अपनी स्पष्टता भी होनी चाहिए और विभेदीकरण भी होना चाहिए ताकि बच्चों में भी अपन पता कर सके कि किसका नॉलेज किस तरह का है और कौन फर्स्ट सेकंड थर्ड लाई है। समग्रता भी होनी चाहिए, वैसे ये भी एक चीज़ है मतलब ठीक है ना। और मानकीकरण भी मतलब स्टैंडर्ड भी होना चाहिए, उसका स्टैंडर्डाइजेशन भी, मानकीकरण भी। और लास्ट बात ये है कि उसकी उपयोगिता भी होनी चाहिए, मतलब कोई भी सवाल या क्वेश्चन पेपर बनाते हो तो, तो ये सब चीज़ें इन दोनों के अलावा भी होनी चाहिए। तो अब हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सोलह की ओर बढ़ते हैं कि मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। जब हम कोई भी इवैल्यूएशन करते हैं, आर टेट दो हज़ार बारह में पूछा गया सवाल था कि अनुशासन बनाए रखना, केवल परीक्षा करवाना, केवल प्रश्न पत्र बनवाना या अधिगम कर्ता की उपलब्धि जानना एवं सुधार लाना। तो अधिगम करता यानी जो कि अध्ययन मतलब अध्ययन करता है, तो उसकी उपलब्धि जानना और सुधार लाना उसमें, तो ये इसका मुख्य उद्देश्य होता है। तो अब क्वेश्चन नंबर हमारा सेवनटीन बढ़ रहा है कि निम्न में कौन सी क्रिया विज्ञान शिक्षण में पाठ्य सहगामी है, मतलब पढ़ने में सहायक है। विज्ञान क्लब, सर्वदर्श्य सामग्री, पाठ्य पुस्तक और श्याम पट। तो विज्ञान का स्पेशली जिक्र आया है तो ध्यान रखना विज्ञान क्लब का जो गठन किया जाता है वो, वो अपनी मुख्य पाठ्य सहगामी क्रिया है, मतलब ठीक है ना। बाकी ये चीज़ें सहायक के रूप में है। अब हम क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, तो एटीन है कि निम्न में से कौन सा कथन सही है। आर टेट दो हज़ार बारह में पूछा गया सवाल है कि श्रव्यदर्शी सामग्री छात्रों के लिए उपयोगी है, चार्ट एवं ग्राफ श्रव्य दृश्य सामग्री है। वो ये तो आप खुद ही सोच लो, चार्ट और ग्राफ श्रव्य सुनने की वाली कौन सी है, दृश्य तो हो सकती है। चार्ट का प्रयोग केवल सामाजिक विज्ञान में किया जाता है, गलत बात, गणित विज्ञान सब में किया जा सकता है। शिक्षण में कुशलता के लिए श्रव्य दृश्य सामग्री महत्वपूर्ण नहीं है, ये भी गलत बात। तो ध्यान रखना इसका सटीक आंसर या सही आंसर अठारहवें का ये होगा कि श्रव्य दृश्य सामग्री छात्रों के लिए उपयोगी है, मतलब ठीक है ना। अब हम क्वेश्चन नंबर उन्नीसवें की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से अप्रक्षेपित शिक्षण सामग्री कौन सी है। रेट 2017 में पूछा गया है कि भाई film stream, film strip, chart, चित्र विस्तारक यंत्र, एपिडाइस्कोप या स्लाइड। तो ध्यान रखना इसका सही आंसर होगा बी, है ना। और चार्ट, चार्ट मतलब कि अप्रक्षेपित सामग्री नहीं है, मतलब कुल मिला के जो सर्वदर्शी सामग्री होती है इसको दो भागों में बांटा जाता है, ठीक है ना। प्रक्षेपित सामग्री मतलब सभी दर्शी सामग्री है, और एक अप्रक्षेपित, इसमें भी वापस दर्शी सामग्री वो प्रतीकात्मक, ठीक है ना, कार्टून वगैरह, प्रदर्शन पट, श्याम पट वगैरह, आयामी वगैरह, प्रतिरूप वस्तु या कठपुतलियाँ वगैरह। फिर आता है सर्वे सामग्री, रेडियो टेप रिकॉर्डर वगैरह। सर्वे दर्शी में Doordarshan, TV, video tape, documentary कुछ भी। और क्रियात्मक सामग्री जैसा कि नाटक वाटक है, प्रयोग वगैरह है, छतरी भ्रमण है, कंप्यूटर है, शिक्षण मशीन है आदि, इस तरह से ये चीज़ें आती है, मतलब ठीक है ना। अब हम लोग लास्ट क्वेश्चन आज की इस सीरीज का, छोटा सा मतलब सीरीज थी ये अपनी बीस क्वेश्चन की, कि कौन सी प्रक्षेपित सामग्री है, मतलब पहले था अप्रक्षेपित और अब है प्रक्षेपित, मतलब ठीक है ना, तो ध्यान रखना। इसका जो ऑप्शन है बुलेटिन बोर्ड, ओएचपी, प्रतिमान और फ्लेनल बोर्ड, तो ध्यान रखना मतलब इसका जो सटीक आंसर है वो है ओएचपी, मतलब ओवरहेड प्रोजेक्टर, मतलब ठीक है ना, ध्यान रखना, मतलब इसका सटीक आंसर ये होगा। तो अब ये आज की जो अपनी सीरीज है वो पूरी हुई है और आप लोगों को पुनः मतलब ये गुजारिश है कि आप लोग इस चैनल को अधिक से अधिक, the Guru Bharat sir को चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों के बीच में साझा भी करें, शेयर भी करें, लाइक भी करें, कमेंट भी करें और साथ ही साथ आप अपनी तैयारी भी जारी रखें। और कोई भी अगर आपको किसी भी तरह की कोई भी समस्या वगैरह हो, किसी भी क्वेश्चन या किसी भी टॉपिक या कोई नया टॉपिक स्टार्ट करना हो, तो वो नीचे जो अपना कमेंट बॉक्स दिया हुआ है उस कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हो, ठीक है ना। कमेंट बॉक्स में या जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें भी आप लिख सकते हो। आप सबका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक्स, शुक्रिया, और एग्ज़ाम के लिए आपको all the best, thank you.